जय मसीह की दोस्तों, Sabbath School के इस लेसन स्टडी में आपका फिर से स्वागत है। हम इस सप्ताह पाठ बारह पढ़ते आ रहे हैं और आज हम रविवार के इस भाग का हम अध्ययन करेंगे जिसका शीर्षक है भाग जाना, जो कि योना के पहले अध्याय पर आधारित है। हम देखते हैं कि योना जो है एक संदेशवाहक या दूत है, जो, जो कि बहुत ही एक सफलता के कहानी का एक उदाहरण भी है। तो परमेश्वर योना को चुनते हैं ताकि वो जाकर निनिवे के लोगों को अपने पापों से मन फिराने के लिए चेतावनी दे, और योना वैसे करता भी है और उससे लोग अपना मन फिराते भी हैं। लेकिन योना एक इच्छुक दूत नहीं था, तो उसे पहले तो नहीं, कम से कम पहले तो वह वैसा नहीं था। तो हम देखते हैं जब परमेश्वर उसे निनिवे जाने के लिए कहते हैं तो उसे कोई दिलचस्पी नहीं और वह उस जगह पर जाना ही नहीं चाहता था। तो उसे बहुत परेशानी थी कि प्रभु हमें ये कहाँ जाने कह रहे हैं, इस जगह पर जाने कह रहे हैं, तो उसे जाने की कोई इच्छा नहीं थी। तो हम यहाँ पर देखते हैं या योना हमें दर्शाता है कि उसे परमेश्वर पर कोई भरोसा नहीं था। जब भरोसा नहीं होता तो परमेश्वर जो कुछ भी कहते तो हम कैसे सुन सकते, तो उसे भरोसा बिल्कुल भी नहीं था। तो यही क्या कारण है कि योना के पास कोई विश्राम या शांति नहीं थी। परेशानियों के दौरान जो प्रभु हमें करने कहते हैं वह ऐसा नहीं करता, वह वैसा नहीं करता है। हम देखते हैं योना के कहानी में। तो हम एक वचन पढ़ेंगे जो कि मैथ्यू के मत्ती के ग्यारह ग्यारह अध्याय में देखते हैं, ट्वेंटी नाइन और थर्टीएथ वर्स, जो कहता है कि मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो और मुझसे सीखो, क्योंकि मैं नम्र और मन में दीन हूँ, और तुम अपने मन में विश्राम पाओगे, क्योंकि मेरा जुआ सहज और मेरा बोझ हल्का है। तो हम इस वचन को हमने पहले भी देखा था कि परमेश्वर का जो बोझ है वह हल्का है, उनका वह उनका जुआ सहज है, ऐसा हम बाइबल में देखते हैं। तो योना ने अपना विश्राम योजना जो है उसका खुद खुद ही उसने एक फैसला कर लिया था। पर उसका उसका उसके योजना में ऐसा क्या था, उसके विश्राम योजना में क्या था? उसके विश्राम योजना में भागना था। तो उसे लगता था कि उसे लग रहा था कि शायद अगर मैं इस जगह से भाग जाऊं तो शायद मुझे विश्राम मिल सकता है। तो हम देखेंगे कि क्या अस, असल में योना को वह विश्राम या शांति मिली उसके भागने से, हम देखेंगे। तो योना एक अलग दिशा में जाता है। प्रभु कहते हैं तू कहाँ जा, निनिवे को जा, लेकिन यह उसके ऑपोजिट डायरेक्शन यानी दूसरे तरफ दूसरी दिशा में वह जाने लगता है। और यह दिशा उतनी ही भिन्न है जितनी कि ईश्वर वहाँ से उसे चले जाना चाहते हैं। तो इस तरह का एक दिशा यह चुन लेता है। जब परमेश्वर के अन्य दूत जब चिंतित होते थे तो वह क्या करते थे, उनसे क्या करने के लिए कहा कहा गया था, तो उन्हें उन्होंने परमेश्वर के साथ अपनी चिंताओं पर बात की। तो हम बहुत सारे उदाहरण हम बाइबल में देखते हैं। तो एक उदाहरण हमें दिया गया है निर्गम के चौथे अध्याय में तेरहवें वचन में हम देखते हैं। तो योना उसको जब समस्या थी, एक परेशानी थी न जाने की, तो वह शायद परमेश्वर से बैठकर अपनी चिंता को वह बांट सकता था, कह सकता था, सॉल्यूशन को ढूंढ सकता था, लेकिन वह वैसा नहीं करता, वह भागता है। आ, लेकिन परमेश्वर के बाकी जो दूत जब चिंतित होते थे तो वह परमेश्वर के पास जाते थे और उनके चिंता को व्यक्त करते थे और उनसे प्रार्थना के द्वारा प्रभु से पूछकर अपना जो कोई भी सोल्यूशन है वह मांग लेते थे। लेकिन योना ने बिल्कुल वैसा नहीं किया। उसने प्रार्थना करने के लिए वह थोड़ी भी देर उसने उस वह नहीं रुकता और वह भागने लगता है, तो वह भागता है। तो यह पहली बार नहीं कि परमेश्वर ने अपने लो, लोगों को मन फिराने के लिए चेतावनी देने के लिए योना को बुलाया, ऐसे नहीं। इसके कई बार पहले परमेश्वर ने ऐसी कई बार उन्हें आज्ञा दी थी। हम आ, कुछ एग्जाम्पल्स, कुछ उदाहरण हम देखते हैं सेकंड किंग्स यानी दूसरे राजा के पुस्तक में चौदहवा अध्याय यानी फोर्टीन चैप्टर में ट्वेंटी फिफ्थ वर्स में हम देखते हैं कि योना वही करता है जो यहोवा उसे करने के लिए कहता है, लेकिन इस बार नहीं। तो इसके पहले जो कुछ भी प्रभु ने कहा है, परमेश्वर ने कहा है, योना ठीक उसी ढंग से जैसे परमेश्वर ने कहा उसी ढंग से वह करता है, लेकिन इस बार योना वैसा नहीं करता है, वह ऑपोजिट करता है, कुछ अलग ही करता है। लेकिन क्यों योना, जो योना पहले सुन रहा था आज वह क्यों नहीं सुन रहा है? तो उसका जवाब हमें तो चाहिए। तो इतिहास में आ, हमें इसका एक जवाब मिलता है। तो कहाँ पर आ, यह जवाब हमें मिलता है? हमें यह जवाब मिलता है कि इसराइल में योना के काम करने के दौरान आ, असीरिया ने निकट पूर्व यानी नियर ईस्ट को नियंत्रित किया था। तो तब लगभग 75 इयर्स यानी पचहत्तर सेवेंटी फाइव साल जो है पहले अशूर के राजा सेनहेरिब ने यहूदा पर हमला किया था। और देखते हैं कि अशूर ने 20 साल पहले इज़राइल और समारिया को पहले ही हरा दिया था। तब राजा हिजकिय्याह जो है वह अशूर के खिलाफ एक समूह में शामिल हो गया। अब असीरिया बदला लेना चाहता है और बाइबल में हम सेकेंड किंग्स के 18 चैप्टर और आइजाया के 36 चैप्टर में देखते हैं कि इतिहास के रिकॉर्ड और निनिवे में महल की दीवारों से ली गई नक्काशी हमें लाकिश शहर के बारे में एक भयानक कहानी, एक भयानक कहानी दिखाती है। और ये लाकिश राजा हिजकिय्याह के राज्य का एक महत्वपूर्ण शहर था। जब सेनहेरिब ने लाकिश को हराया तो उसने लाठियों से वार करके सैकड़ों लोगों को मार डाला। राजा हिजकिय्याह का समर्थन करने वाले लोगों के चमड़े जीवित रहते हुए उनके शरीर से नोच लिया गया था। तो सोचिएगा वह, वह किस तरह का एक समूह होगा जब ऐसा कुछ हो रहा था। तो सेनहेरिब ने बाकी जीवित लोगों को गुलाम बनाया, ठीक है। और अब परमेश्वर ने योना को निनिवे में अशूरिया को उनके भयानक अंत के बारे में चेतावनी देने के लिए भेजा। तो सोचिएगा जो बैकग्राउंड था बहुत ही भयानक था। तो योना को बहुत ही अच्छी तरह से पता है कि यह लोग दुष्ट लोग हैं, तो हम यहाँ पर कैसे जा सकते हैं। इसलिए वह अपनी खुद की योजना यानी विश्राम योजना बनाता है, जिसमें एक ही चीज़ था, भागना। तो हम, हमें यहाँ पर एक प्रश्न पूछा गया है, क्या यह कोई आश्चर्य है कि योना जाना नहीं चाहता? जी नहीं, हमें अच्छी तरह से पता है कि योना भागना इसलिए चाह रहा था क्योंकि उसे डर था कि वह लोग जो निनिवे में है वह दुष्ट है, वह शायद मुझे मार सकते हैं, इसलिए अपने जीवन को बड़ा समझकर वह भागना चाहता था। तो क्या हम योना की तरह जब परमेश्वर हमें उनके कार्य करने के लिए, दूसरों को चेतावनी देने के लिए, प्रभु का संदेश देने के लिए जब हमें वह चुनते हैं, क्या हम योना की तरह पहले जैसा योना सुनता था वैसे हम सुनते हैं कि योना जब इस कहानी में जैसे हम देखते हैं कि वह भागने की योजना करता है, क्या हम अपने जीवन में भागने की योजना रखते हैं या परमेश्वर में विश्राम पाने के लिए हम उनके आज्ञाओं का पालन करने के लिए हम उनके पास हैं? यह हम मनन करेंगे, अध्ययन करेंगे। हमारे साथ बने, बने रहेगा। प्रभु आपको आशीष दे।